अगर आपके स्किन में fine lines आ गई है या आपके स्किन बहुत ज़्यादा dry हो रहे हैं आपके स्किन में pigmentation है आखों के नीचे काला बन है तो आज की ये वीडियो आपके लिए है आज मैं इस वीडियो में आप लोग के साथ शेर करने वाली हूँ हाइड्रा फेशियल घर में आप लोग कैसे कर सकते हैं स्किन लाइटनिंग, स्किन ब्राइटनिंग, हाइड्रा फेशियल एट हो मैं पॉमपा अब सभी का स्वगत करते हूँ फिस से एक बार इस चैनल पे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो फेशियल के पहले स्टेप में होता है क्लेंजिंग, हम लोग आज डबल क्लेंजिंग करेंगे पहले यहाँ पर चाहिए रॉव मिल्क, अगर आपके पास रॉव मिल्क नहीं है तो आप उबला हुआ दूद ले सकते हैं लेकिन आप रॉव मिल्क लेंगे तो ही अच्छा असर आएगा आपके स्कीन के ऊपर के उसके बाद हम लोग नॉर्मल प्लेन वोटर के साथ अपने फेस को धो लेंगे और सेकेंड स्टेप में जो हम लोग क्लेंजिंग करेंगे उसके लिए मैं आप ले लिया है वान टैबल स्पुन बेसन और उसके साथ मैं यहाँ पर रोज वाटर मिलाया है आप लोग नॉर इस प्रोसेस को मिनिमम दो मिनिट तक करना ही है अगर आप लोग इस प्रोसेस को कर सकते तो बहुत ही अच्छा है लेकित बहुत time हमारे पास उतना time नहीं होता है अगर आपके पास time नहीं है तो आप लोग इस जगा पे beetroot का powder भी इस्तेमाल कर सकते हैं organic beetroot का powder तो मैंने यहाँ पे 1 टेबिल स्पून आज beetroot का powder लिया है उसके साथ मैंने यहाँ पे aloe vera gel लिया है और उसके बाद मैं यहाँ पे add करूंगी glycerin जो hyaluronic family से belong करता है hydrofacial में must इसको use करना ही होगा इसी से आपके skin में fine lines नहीं आएंगे skin हमेशा hydrate रहेगी इसके साथ साथ हमारी skin में जो dark patches आजाते हैं वो उसको भी कम करता है vitamin C का खजाना होता है beetroot और beetroot को use करने से skin बहुत जादा lighten and brighten हो जाती है अब हम यहाँ पे add करेंगे one vitamin E capsule vitamin E capsule भी हमारे skin को बहुत अच्छे से lighten करते हैं brighten करते हैं हमारे skin में youthful glow ले आती है उसके साथ free radicals से हमारे skin को बचाते हैं अगर आप चाते हैं कि आपके skin में कोई aging का sign ना दिखे आपके skin बहुत जादा glow करें आपके skin में कभी भी dark patches ना आए तो vitamin E capsule आज से ही skin में लगाना start कर दीजिए एक vitamin E capsule अगर रोजाना आप लोग face में यूज करते हैं तो skin में जो aging के sign आते हैं वो नहीं आते हैं के सासा skin में हमेशा एक youthful radiant glow रहती है तो यहां पर दीखे हमारा massage cream यह बन के तैयार है इसको all over face में पहले apply कीजिए और उसके बाद हलके हाथों से इसको massage कहनी होगी यहां पर जैसे मैं दिखाने हूँ massage करना ऐसे ही आपको massage कहनी है अगर आपको massage करना नहीं आता तो मेरे चैनल में बहुत सारे वीडियो है जिसमें मैं facial massage कैसे करते हैं उसको मैं दिखा चुकी हूँ उसको भी आप लोग check out कर सकते हैं और आपको नहीं आता है तो जैसे मैं normally यहां पर stroke दिखा रही हूँ वैसे ही आपको massage करनी होगी 7-8 मिनित तर ताके यह massage cream बहुत अच्छी से स्कीन में penetrate हो जाए और यह सारे हमारे स्कीन के deep layer तक काम करें बहुत अच्छी से हमारे स्कीन में glow आजाए massage करते करते हैं आप लोग से एक चोटी सी request है अगर आप मेरी चैनल में आज पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज चैनल को subscribe करके बेल आइकन को hit कर दीजिगा तक कि मेरे हर एक वीडियो की notification आप लोग के पास तूरंत पहुँझाए इस remedy को ज़रूर घर पे try कीजिए और remedy आप लोग को कैसा लगा है वो मुझे comment करके जरूर बताईएगा remedy अच्छी लगिए तो friends and family के साथ share करना मत भूलेगा skin related कुछ भी problem है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं मेरे latest वीडियो के नीचे comment करके जब भी आप लोग massage करेंगे उस टाइम आप लोग को ध्यान रखना है massage हमेशा upward and outward stroke में होनी चाहिए कभी भी downward stroke में नहीं करनी है तो मैंने यहाँ पे 7-8 minutes massage कर लिया है अब मैं एक cotton wool लिया है और इसको देखे remove कर रहे हूँ कितना ज़्यादा skin bright हो गई है बहुत ज़्यादा skin bright हो जाती इस process को करने के बाद लेकिन हम लोगों ने यहाँ पे massage किया है तो massage के बाद pack लगाना भी बहुत जरूरी है क्योंकि massage के बाद हमारे skin में जो pores होते हैं वो open हो जाती है इसलिए हमें pack लगाना जरूरी होती है में बहुत अच्छी से face से wipe out कर लिया था उसके बाद पानी से मैंने face को धोलिया है अब pack के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है 1 tablespoon मुलतानी मिट्टी यहाँ पे मैंने मुलतानी मिट्टी इसलिए लिया है कि मुलतानी मिट्टी हमारे skin को बहुत जादा instantly fairness देता है हमारे skin में कोई भी dark patches होती है तो उसको भी remove करते है लेकिन यह मुलतानी मिट्टी लगाने के बाद हमारे skin dry ना हो जाए इसके लिए यहाँ पे मैं glycerine एट करूँगी और glycerine से ही इस pack को हमें prepare करना होगा यहाँ पे पानी का इस्तेमाल हम लोग नहीं करेंगे ताके हमारे skin dry ना हो जाए फेस पैक को बहुत अच्छे से prepare करना पड़ेगा धीरे धीरे हम यहाँ पे glycerine को add करते रहेंगे ताके consistency में आ जाए हम लोग face में apply कर पाए आज इस facial में हमने पहले यूज किया था raw milk raw milk हमारे skin को हमेशा hydrate करके रखता है हमारे skin को soft करते हैं यह mild cancer होता है उसके साथ साथ हमारे skin को बहुत अच्छे से supply करता है हमारे skin को lighten and brighten भी करते हैं उसके साथ सेगिंड पार्ट में हमने किया था का इस्तिमाल जो हमारे स्कीन को बहुत अच्छे से एकस्फूलियेट करते हैं और बहुत अच्छा एक स्कीन पॉलिशर होते हैं यहां पे देखे हमारा फेस पैक बनके रेडी है और फेस के ऊपर हम लोग इसको एपलाई करेंगे यह नॉन ड्राइंग फॉर्मूला में प्रि करके रखेगा इस फेस पैक को मिनिममम तेन मिनिट तक अपने फेस के ऊपर रहने दीजिए इस पिग्मेंटेशन के दाग या डाक पैचेस यह आपके स्कीन बहुत जादा टायर दिख रहा है आपके स्कीन में कोई ग्लो नहीं है तो बहुत अच्छे से यह पेस पैक आपक अधिया सॉप जो मौसुराइजर आता है उसको मैंने एपलाई किया है इस रमेरी को रात में ही कीजिएगा ताकि इस पेशियल को करने के बाद आपको बहुत ना जाना पड़े और आपको करी धूप या जादा लाइट के सामने नहीं आना पड़े मैने में तो बार आप ल कर दो कर दो कर दो